जो सर्वे है वो बिल्कुल सही है और यथार्थ में है ज़मीनी स्तर पे। गहलोत जब शुरू में आए तो उनसे लोगों को बहुत आशाएं थी। लाल किताब मुख्य मुद्दा है। इन्होंने जो सर्वे हुआ उसमें सर्वे इसके बाद का है और मोदी ने कल वहाँ पे यात्रा की है, तो उस हिसाब से ये ग्राफ और बढ़ गया जो किसानों को देकर। तो ये जो सर्वे है इसमें दो परसेंटेज और वोट जोड़ दीजिए। इस सर्वे में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट चीज़ें इन्होंने की हैं। एक चीज़ इन्होंने पूछी है, क्या गहलोत पायलट गठजोड़ मास्टर स्ट्रोक है? मतलब देखिए आप कितना बड़ा, ये बिल्कुल निष्पक्ष सर्वे हुआ, मास्टर स्ट्रोक है। उसमें 45% ने कहा कि हाँ, चूँकि हमारी टीम भी वहाँ पे निश्चित तौर पे गहलोत और पायलट का गठजोड़ नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। दूसरा क्या है कि सीएम पद पे किसको वो पर, तो ashok gehlot पे 35% लोगों का है, Vasundhara Raje पे 25% लोगों का। हार की बजाय वही होगा। ये Congress के लिए राजस्थान वाटरलू होने जा रहा। दूसरी राजपूत ने जो ग-, वहाँ पे उनके खिलाफ किया है, तो राजपूतों के कारण और दलितों के कारण भी उनकी हार Congress की निश्चित है।
राजस्थान विधानसभा चुनाव का चुनावी दंगल शुरू हो चुका है और राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर एक बड़ा सर्वे सामने आया है। एबीपी सी वोटर सर्वे सामने आया है जिसमें BJP प्रचंड जीत हासिल करती नजर आ रही है। सीटों की अगर बात की जाए तो मैं आपको बता दूं कि 200 विधानसभा सीटें राजस्थान में हैं और उसमें अगर इस सर्वे के मुताबिक बात की जाए तो BJP को 109 से 119 सीटें, वहीं Congress पार्टी को 78 से 88 सीटें और इसके अलावा अदर्स के खाते में 1 से 5 सीट जो है वो जा रही हैं, यानी BJP जीत हासिल करती नजर आ रही है। इस पूरे मामले पर विस्तार से बातचीत करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी मेरे साथ हैं। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जिस तरीके से ये सर्वे सामने आया है, सीटों का आंकड़ा सामने आया है, Congress पार्टी अब मात खाती दिख रही है राजस्थान में, और आप इस सर्वे को किस तरह से देखते हैं और क्या इस सर्वे से आप संतुष्ट हैं कि जो आंकड़े आए हैं वो सही है और इस तरीके का ही नतीजा जो है देखने को मिलेगा?
देखिए, जो सर्वे है वो बिल्कुल सही है और यथार्थ में है ज़मीनी स्तर पे। देखिए, सर्वे में क्या है, सोशल इंजीनियरिंग का हुआ है प्रयोग की नहीं, और गांव टू गांव वहाँ की जो ज़मीनी हकीकत, वास्तव में ज़मीनी हकीकत का हम आपको एक चीज़ क्लियर कर दें। इस सर्वे में काफ़ी क्वेश्चन किए गए, काफ़ी चीज़ें ऐसी ली गई हैं जो बहुत मतलब इम्पोर्टेंट चीज़ें थी कि सभी संभाग का लिया गया। उसके बाद ये ले लिया गया कि Vasundhara Raje को या BJP से मुख्यमंत्री कौन पसंद है, Congress से कौन है, किस मुख्यमंत्री को कितना परसेंटेज। दूसरा बात ये कि किया गया कि ये क्या पोजीशन है, गोड़ा की क्या पोजीशन है और गहलोत और पायलट का गठजोड़ जो है ये क्या मास्टर स्ट्रोक की क्या पोजीशन, मास्टर स्ट्रोक करके पूछा गया और Congress में किस चेहरे को पसंद है। ये तमाम ऐसी ऐसी बातें ली गई हैं जिससे पता चलता है कि ये वास्तव में सर्वे कंप्लीट सर्वे था। और जहाँ तक जो पोजीशन है वो बहुत क्लियर था कि चूंकि राजस्थान की हिस्ट्री में रहा चेंज, नेक्स्ट उसमें चेंज हो जाता है, नेक्स्ट उसमें चेंज हो जाता है। अब आपको बताना है कि वहाँ के हिस्ट्री में रहा कि BJP जैसे थी, शेखावत भी कभी बहुमत पे नहीं आए, कुछ सीटें कम होती थी, कभी सत्तर पचहत्तर कभी पच्चीस उनको मिल जाते थे बाहर से, कहीं दस बीस। इस बार जो ये दिखलाना है, एक बार जरूर BJP आई है बहुत अच्छे परसेंटेज में, 125-30 से ऊपर, लगभग 40-50 लगभग। अब BJP को ये 109 से 119 दिखा रहे हैं। इसके पहले जो Congress भी बहुमत पे नहीं थी, उसके 98 विधायक थे, 98। तो उन्होंने क्या किया था, बसपा को तोड़ करके बसपा के विधायकों के दम पर पे सरकार बनाई थी। गहलोत जब शुरू में आए तो उनसे लोगों को बहुत आशाएं थी। वो अब गहलोत की क्या है, Congress अपनी एक अलग लॉबी है, BJP एक अलग लॉबी। हकीकत है कि ये दोनों लॉबियों के अपने अपने निश्चित तौर पे वोट है, जो एक सॉलिड वोट है वो ना Congress का कभी कम हो सकता, ना BJP का कम, ना BJP Congress को ख़त्म कर सकती, ना Congress BJP, जो सॉलिड वोट है। मगर गहलोत के साथ एक माइनस पॉइंट आ रहा है, गहलोत के साथ माइनस पॉइंट ये आ रहा है कि गहलोत के साथ बैकवर्ड और सवर्ण पूरा पूरा था और दलित था, जिसमें दलित उनके साथ पूरा था, पूरी पूरी बसपा लॉबी का। अब एक नई बात आ गई, दलित उनके टोटल एंटी हो गया, दलित और आदिवासी। वह यह है कि वहाँ का एक जो मंत्री था इनको, उस मंत्री को इन्होंने राजेंद्र गुढ़ा को हटाने के बाद वो बसपा में भी रहे। राजेंद्र गुढ़ा हमेशा जीता है, भाजपा को हरा करके आया, भाजपा से फाइट किया, वो भाजपा में नहीं जाएगा। मगर आपको बताएं, राजेंद्र गुढ़ा ने समर्थन जब दिया है तो हमेशा गहलोत को बचाया। जब गहलोत से कुछ विधायक हट गए थे, विद्रोह हो रहा था पायलट के नेतृत्व में, तो राजेंद्र गुढ़ा ने बचाया। जिस समय इनके पास बहुमत नहीं था, उसने सबसे पहले साथ दिया। और उसकी तीन पीढ़ियों की जो सबसे बड़ी खासियत रही, महिलाओं के लिए लड़ा राजेंद्र गुढ़ा, उसने इस्तीफा दे दिया। और उसकी लाल किताब मुख्य मुद्दा है। इन्होंने जो सर्वे हुआ उसमें सर्वे इसके बाद का है और मोदी ने कल वहाँ पे यात्रा की है, तो उस हिसाब से ये ग्राफ और बढ़ गया जो किसानों को देकर। तो ये जो सर्वे है इसमें दो परसेंटेज और वोट जोड़ दीजिए, और ये सर्वे साफ बतला रहा है कि उसमें BJP वास्तव में बढ़त ले रही है, क्योंकि मायावती ने एक बात
नहीं सर, यहाँ पे सवाल ये भी है क्योंकि Congress की सीटें जो हैं वो इस सर्वे में घट रही हैं पहले के मुकाबले, तो यहाँ जो गहलोत और पायलट की जो जंग चल रही है, जो ये अंदरूनी कलह Congress पार्टी में चल रही है, क्या इसका खामियाजा इन्हें इस तरह से भुगतना होगा कि ये सत्ता से बाहर हो जाएंगे?
हाँ देखिए, अब आपको यही बताना है, इस सर्वे में जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट चीज़ें उन्होंने की हैं। एक चीज़ उन्होंने पूछी है, क्या गहलोत पायलट गठजोड़ मास्टर स्ट्रोक है? मतलब देखिए आप कितना बड़ा, ये बिल्कुल निष्पक्ष सर्वे हुआ, मास्टर स्ट्रोक है। उसमें 45% ने कहा कि हाँ, 45% ने कहा कि हाँ ये मास्टर स्ट्रोक है। Congress की जो सबसे मजबूती का आधार, जिसके बल पे Congress जो है ये 77 से लगभग 88 सीटें के लगभग आ जाएगी। तो सिर्फ एक ऐसा है कि ये मास्टर स्ट्रोक दोनों का। अब आपको उसकी रियलिटी बतला रहे हैं कि पैंतालीस परसेंटेज ने कहा हाँ, पैंतीस परसेंटेज ने कहा कि नहीं है मास्टर स्ट्रोक ने। अब मैं आपको बता रहा हूँ, चूँकि हमारी टीम भी वहाँ पे, निश्चित तौर पे गहलोत और पायलट का गठजोड़ नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। पाँच साल एक भी दिन गठजोड़ नहीं हुआ है, आत्मा से नहीं होगा, ये आप निश्चित नोट कर लें। दूसरी बात, अगर हो भी जाता है तो आपको बताना है, जितना भी गुर्जर समाज है उनका ये कहना है कि पायलट साहब बहुत बोल्ड थे, ये बच्चा है, इसके अंदर लड़कपन है और ये पार्टी के विद्रोह नहीं कर सकता, हम लोग इसके साथ हैं। और ये जो राजेश वो ये sachin pilot है, ये कोई बात स्पष्ट कह नहीं पाता है, चूँकि लिहाज करता है Congress के बड़े नेताओं का, और हम सबक सिखाएंगे Congress को। जितनी गुर्जर समाज है वो ये कह रहा है चूँकि संस्कारित बच्चा है, इस कारण हम इसकी बात उस समय मानेंगे नहीं। ये sachin pilot की रही, sachin pilot का ये भी है हकीकत है, sachin pilot गहलोत की भी इज्जत करते हैं, बोल नहीं पाते हैं, sonia gandhi के सामने बिल्कुल भी बोल नहीं पाते हैं, प्रियंका गांधी, चूँकि ये उनके संस्कार हैं, ये संस्कार हैं। दूसरी आपको बात बता रहे हैं कि पूरा गुर्जर समाज इनके खिलाफ। तीसरी जो राजपूत है वो राजपूत गहलोत के इतना एंटी हो गया, हार की मेन वजह होगी कि राजपूत जो है और दूसरा गुर्जर समाज इनके अगेंस्ट। तीसरा, अभी तक तो ये बराबरी की टक्कर होती, अब एक नया जो है इधर जो सर्वे के बाद की आपको बता रहे हैं, जितना दलित है, मायावती ने सिर्फ एक बात कह रहे हैं कि सबसे पहले राजस्थान का, राजस्थान में महिलाओं को जा रहा, वास्तव में वहाँ एम्बुलेंस में रेप हो रहा, वहाँ पे महिलाओं को साथ इतना मारा जा रहा है कि पूछिए नहीं।
और गौरा को जो उन्होंने निकाला, लाल डायरी आपको बता रहे हैं, इनके लिए लाल डायरी लाल निशान हो गई है। और आपको बता रहे हैं निश्चित तौर पे लाल डायरी इनके पतन का वो हो जाएगा।
ठीक अजय जी, एक सवाल इस सर्वे में ये भी महत्वपूर्ण है कि सीएम फेस को लेकर भी सवाल पूछा गया था कि BJP अपना जो मुख्यमंत्री पद का कैंडिडेट है वो उतारे या नहीं उतारे। Congress पार्टी भी BJP चयन कर सकती है, लेकिन Congress पार्टी अगर ashok gehlot और sachin pilot, फिर वही लड़ाई, आ, किसे चुनेगी अपना मुख्यमंत्री का चेहरा, क्योंकि ये सवाल भी इसमें पूछा गया था।
देखिए, यही मेन, इसी से आंसर निकल आया है। यही एक सवाल जो सर्वे ने किया है, सर्वे का एबीपी और सी वोटर ने क्या किया है, ashok gehlot के कामकाज से संतुष्ट कितने हैं? 39% है संतुष्ट लोग। कम संतुष्ट कितने? 36% है। असंतुष्ट कितने? 24%। अब क्या है कि कम संतुष्ट 36% है, असंतुष्ट 24% है, अगर इनको जोड़ दीजिए तो 60%। इसका मतलब 60% लोग इनके खिलाफ हैं, मगर जो खिलाफ हैं वो जबरदस्त हैं। जो असंतुष्ट हैं वो पहले इतने नहीं थे, इसके पहले 2018 के पहले। अब जैसे गुजर उनको सुनना ही नहीं चाहता है, गुजर तो ये आप सुन ले रैली में उनके है तुरंत जानबूझ के उड़ जाता है, पायलट की वजह से जाता है, पायलट ने जहां बोला उसके बाद, इसीलिए पायलट को बाद में बुलाया जाता। दूसरा क्या है कि सीएम पद पे किसको वो पर, तो ashok gehlot पे 35% लोगों का है, Vasundhara Raje पे 25% लोगों का, पायलट पे 19% लोगों, गजेंद्र सिंह शेखावत पे 9। देखिए बिल्कुल निष्पक्ष सर्वे है ये। राठौड़ राज्यवर्धन राठौड़ का 5% है। अब समस्या ये आ रही है, Congress मुख्यमंत्री घोषित नहीं कर रही है, वो वो करेगी, और BJP ने, BJP क्या है मोदी को कर रही है, BJP मोदी के नाम पे लड़। अभी किरोड़ी मल, किरोड़ी लाल मीरा, मीरा ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि सारे नेता हमारे एक मंच में बैठ जाते हैं, उनके नहीं बैठ पाते हैं। और जो विपक्ष में है वो Vasundhara Raje से 26% लोग संतुष्ट हैं, कम असंतुष्ट 27%, मगर नेता करेंगे मोदी के साथ 60% लोग मोदी के फेवर में, वहाँ मतदान मोदी के फेवर में। कल जो सीकर में रैली हुई उसमें इतनी ज़बरदस्त भीड़ हुई किसानों के प्रति, तो ऐसा लगा कि मोदी ने ट्रम्प कार्ड मार दिया और मोदी की वहाँ पे मोदी की लहर की शुरुआत हो गई।
यानी आप ये कहना चाहते हैं कि BJP के पास तो एक चेहरा है, प्रधानमंत्री narendra modi, जहां वो हर राज्य में उनके नाम पर भी अगर चुनाव जीते तो वो काफी आगे निकल जाते हैं, लेकिन Congress के पास ऐसा कोई चेहरा नहीं है।
अब देखिए क्या पोजीशन है राजस्थान में। पोजीशन ये है कि राजस्थान में Congress के सेंट्रल लीडर को लोग पसंद नहीं करते हैं। इवन आप समझ लीजिए कि Rahul gandhi को नहीं, जो पायलट को पसंद किया गया जब चुनाव हुआ तो पायलट जीत के आया था अध्यक्ष में वहाँ से। तो राजस्थान में क्या है, प्रधानमंत्री मोदी को बहुत ज़्यादा लाइक किया था, क्योंकि मोदी ने वहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट को काफ़ी दिए। अभी रेलवे का दिया, उसमें गहलोत साहब गए थे, कल वाले में गहलोत साहब नहीं गए। तो आपको बताना है सेंट्रल ने इतना दिया है, मोदी का वहाँ बहुत बड़ा नाम इन सब लोगों से, मोदी से 60 परसेंटेज से अबव लोग मोदी को चाहते हैं, वहीं राहुल को जो है वहाँ पे 23 परसेंटेज लोग चाहते हैं, इसलिए मोदी इनके साथ प्लस होगा। दूसरी आपको बताना है वहाँ की जो सबसे बड़ी बात आ रही है वो ये आ रही है कि वहाँ, वहाँ पर मारवाड़ जो क्षेत्र है उसमें इकसठ इकसठ सीट है और 10 डिस्ट्रिक्ट हैं। उसमें क्या है, मारवाड़ से क्षेत्र में BJP को 42 परसेंटेज मिल रहा है, Congress को चालीस परसेंटेज, अदर को आठ परसेंट, BJP को वहाँ 30 से 34 सीटें, Congress को 25 से 29 सीटें। वहाँ ढुलान रीजन है उसमें अट्ठावन सीट है, आठ, आठ जिले हैं, उसमें सचिन उसमें BJP के, BJP को 37 से 35 सीटें मिल रही, Congress को 23 से 27 सीटें मिल रही।
ठीक है, ठीक है, ये आप अलग-अलग जो डिस्ट्रिक्ट हैं उसका जो सीटों का आंकड़ा है वो बता रहे हैं, लेकिन मेन मुद्दा ये है कि राजस्थान में जीतेगा कौन, तो वो BJP के पक्ष में कहीं ना कहीं फैसला जा रहा है। मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि राजस्थान में गहलोत सरकार में पेपर लीक मामला सामने आया, वहां महिलाओं पर अत्याचार का मामला सामने आया, क्या ये तमाम मुद्दे ही हैं जिसके खिलाफ sachin pilot ने अपनी ही सरकार के खिलाफ हल्ला बोला और इंसाफ की मांग की गहलोत सरकार से? तो क्या यही वजह है कि Congress का जो पतन है वो राजस्थान में हो रहा है इस सर्वे के मुताबिक?
आप बिल्कुल सही कह रही हैं, वास्तव में जो आपने बोला है इसीलिए पतन हो रहा है। दूसरा वहाँ पर क्या है कि एक तो ये मामले हो गए, क्या है यहाँ पे मेन बात आ गई। इसके पहले sachin pilot ने अनशन किया था, अनशन किया, उसमें दिया कई पेपर दिए कि कई मामले वो हुए, कई घोटाले हुए। और दूसरी बात उनका ये आरोप था कि ये और Vasundhara Raje मिली हुई हैं अंदर से, और उन्होंने जो आरोप अनशन दिया वो जितने मुद्दे थे वो पब्लिक में इस समय तैर रहे हैं, पब्लिक सिर्फ वही क्वेश्चन पूछ रही। अगर पायलट चुप भी रहेंगे तो पब्लिक के जुबान में आ गया, पब्लिक गहलोत से उनका सवाल जानना चाहती। तो पब्लिक का कहना है आपने राजे sachin pilot को जवाब नहीं दिया, मगर जनता को देना पड़े। जनता उन मुद्दों को अपने दिल में घर कर चुकी है और उन मुद्दों का जवाब ashok gehlot नहीं दे पा रहे हैं। यही एक वजह होगी हार की वजह। वो जितने मुद्दे थे वही मेन छाए हुए हैं और हार की वजह वही होगा। ये Congress के लिए राजस्थान वाटरलू होने जा रहा है। दूसरी राजपूत ने जो वहाँ पे उनके खिलाफ किया है, तो राजपूतों के कारण और दलितों के कारण भी उनकी हार Congress की निश्चित है।
तो इस पूरे मामले को लेकर वरिष्ठ पत्रकार अजय जी का यही कहना है कि ये जो सर्वे सामने आया है ये आ, सर्वे जो है वो निष्पक्ष है और ये Congress पार्टी के लिए हार की एक बड़ी वजह बनेगा। जिस तरीके से ashok gehlot ने कई मामलों में जांच नहीं की, sachin pilot ने ही उनके खिलाफ तमाम आरोप लगाए हैं कि पेपर लीक मामला हो, भ्रष्टाचार का मामला हो, कई मामले ऐसे रहे हैं जिसमें जांच नहीं हो पाई और यही वजह है कि Congress पार्टी के लिए राजस्थान में मुश्किलें बढ़ेंगी, जो कि इस सर्वे में भी साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।